धोनी को टीम में सामिल करने से डरा पाकिस्तान ने दिया बड़ा बयान नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका दव्याइपी टीवी के एक और नए वीडियो में दोस्तो बिसीसाई ने T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम इंडिया के 15 खिलाडियों का चेन कर दिया है जहाँ पर सबसे हैरान करने वाला फैसला महेंदर शिंग धोनी कर रहा या यू कहें कि बिसीसाई ने सब को चौकाते हुए एक मास्टर श्रॉक खिला है टीम इलिया को वर्ल्ड कप जिताने के लिए लेकिन आपको बता दे धोनी के टीम में सामिल होते ही विरोधी टीम पाकिस्तान काफी डरा हुआ है और धोनी को टीम में सामिल करने को लेकर अपना डर भी जाहिर किया है दोस्तो धोनी को लेकर पाकिस्तान ने क्या कहा है ये तो आपको बताएंगे ही लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है दोनी को टीम में सामिल करने का बिसी स्याई सही है या नहीं कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं वहीं इस वीडियो को लाइक करके दोनी को नई पारी के लिए सपोर्ट जरूर करें तो चलिए बीना वक्त गमा इस वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो T20 वर्ल्ड कप 2021 के लिए भार्टिय टीम का एलान हो गया है वुद्वार को मुंबई में शेंकरताओं ने 15 सदसरी टीम का एलान किया जिसमें आर अश्विन का नाम भी सामिल रहा अश्विन की 4 साल बार T20 में वापसी हुई है भारत ने सबसे ज़ादा T20 विकेट लेने वाले लेग स्विनर युजवेंदर चहल समेत 5 बड़े खिलारियों को टीम में जगा नहीं दी इसके अलावा भारतिय टीम ने 7 ऐसे खिलारियों को मौका दिया है जो पहली बार T20 World Cup खेलेंगे बड़ी खबर ये भी है कि धोनी भी T20 World Cup के दोरान टीम के साथ मौजूद रहेंगे तो आईए पहले आपको बताते हैं भारतिय T20 World Cup टीम की 5 बड़ी बाते हैं दोस्तो T20 World Cup 2021 के दोरान टीम इंडिया में महेंदर सिंग धोनी को भी सामिल किया गया है। पिछले साल इंटरनाशनल क्रिकेट को अलविदा कहने वाले धोनी के साथ बता और मेंटार मौजूद रहेंगे। दोनी पूरे T20 World Cup के दोरान टीम के खिलाडियों के साथ रहेंगे और मुश्किल मौकों पर उनकी सलाह काम आएगी। बता दे दोनी की अगवाई में ही भारत ने 2007 में T20 World Cup जीता था। भारतिय T20 World Cup टीम में लेग स्पिनर युच्वेंदर चहल को जगा नहीं मिली है। कुल्दी प्यादा और वाशिंग्टन सुन्दर का भी पत्ता कटा है। बड़ी खबर ये भी है कि आप इस्पिनर आर अश्विन की टीम में वापसी हुई है। अश्विन पिछले चार सालों से भारत के लिए T20 मैच नहीं खेले हैं। लेकिन उनके अनुभाव को देखते हुए चैन करताओं ने उन पर दाव खेला है। वही भारतिय टीम में शिखर धवन पृत्य शा को मौका नहीं मिला है। यहीं नहीं कुनाल पांडे को भी नजर अंदाज किया गया। वही दीपक शाहर, स्रियस अईयर और सरदू ठाकुर भी 15 सदस्री टीम में जगा नहीं मना सके। इन तीनों खिलाडियों को रिजर्व रखा गया है। वही टीम इंडिया ने बेहादी कम अनुभाव रखने वाले लेगी स्पिनर राहूल चाहर और वरुड चक्रवर्ती को टीम में मौका दिया है। वही शान किशन को भी दूसरे कीपर के तौर पर मुख्य टीम में रखा गया है। संजु सैमसंग टीम में मौका नहीं बना सके। भारत के साथ की लाड़ी पहली बार T20 वर्ल्ड कप खेरेंगे। जिसमें केल राहूल, सुरिक मारियादौ, रिशप पन, इशान किशन, वरुड चक्रवर्ती, अक्षर पटेल और राहूल चाहर सामिल है। वही दोस्तों, बिसी सैय ने धोनी को टीम में चुन कर सबको चौका दिया है। खासकर विरोधी टीम तो हैरान हो गई है। T20 वर्ल्ड कप में महेंदर शिंग धोनी का अनुभाव, टीम इंडिया के बहुत काम आने वाला है। T20 क्रिकेट की बात करें तो दोनी ने अंठान पे T20 इंटरनेशनल और 211 IPL मैच खेले हैं। दोनी ने इन सभी मुकाबलों में विकेट किपिंग की है। बतार कप्तान उनके अनुभाव की कोई कीमत नहीं। मैच कप, कहां और कैसे करवट बदल सकता है। ये दोनी से जादा साध ही कोई क्रिकेटर जानता हो। T20 वर्ल्ड कप में दोनी अपमें अनुभाव के दम पर ही टीम इंडिया को चैंपियन मना सकते हैं। यही वज़ा है कि पाकिस्तान दोनी के आने से काफी डरा हुआ है। पाकिस्तान ने कहा दोनी मैच खेले या ना खेले। उसका टीम में रहना ही दूसरे टीम के लिए खत्रा है। तो दोस्तो आप समझ सकते हैं दोनी के आने से टीम इंडिया को कितना फाइदा होने वाला है।